अगर वो भारतिय जंता पार्टी का बयान नहीं है और बीजे पी उससे सहमत नहीं है तो कंगना रणोत को आज की आज पार्टी से बाहर निकालेगे ऐसा नहीं चलेगा कि आप किसानों के उपर अत्याचार करते रहोगे किसानों को बदनाम करते रहोगे और आपके नेता लेकि पार्टिय जंता पार्टी का मन नहीं भरा किसानों के प्रति अप शब्दों का इस्तिमाल करते हैं अब इसको और बरदाश्ट नहीं किया जाएगा किसानों का ये अपमान नहीं सहेगा हिंदूस्तान अगर कंगना रणोत इस तरीके का बयान देती है और बीजे पी से सहमत नहीं है, आज की आज गंगना रनौत को सस्पेंट करें पार्टी से फिर वो ऐसा नहीं हो सकता पार्टी की सांसद भी बनी रहें, पार्टी की निता भी बनी रहें और BJP उससे पल्ला भी जाडले दोदो भी और चुपडी चुपडी भी ऐसा अरियाना के अंदर ये कहते हैं कि ऐसा चलेगा नहीं कि निश्य तोर पे जिसने बयान दिया उसका विरोध है भारतिय जंता पार्टी आज की आज उसको निकाले पार्टी से और अपना पला जाड़ ले फिर उसके बाद हमें कोई आपती नहीं है फिर हम मान लेंगे कि बीज पूरे इंदुस्तान को पूरे अरियाडा को पता है लेकिन ये बयान बाजी करके और बाग जाना ऐसा इस बार होने नहीं देंगे एक गाहों तक इस बात को ले करके जाएंगे आने वाला है चुनाव जिससे डर रही है भारतिय जंता पार्टी इसलिए कह रहे हैं शायद कि तारीख बदल दीजिए आगे कर दीजिए क्योंकि तैयार नहीं है किसानों के विरोध का सामना करने के लिए अब जाएंगे जब वोट मांगने के लिए गाओं गाओं में तो हम पूछेंगे इंसे कि तुमारी नेता तो ये कहती है कि हमारे किसानों के प्रतिय अफशब्दों का इस्तेमाल करती है तुम यह किस मूँ से वोट मांगने के लिए आयो ये साफ सवाल गाओं के लोग किसान इनसे पूछेंगे विदान सवा सीटों पर आमादमी पार्टी अपने दम पर मजबूती से तयारी कर रही है 90 की 90 सीटों पर चुनाव लड़के हरियाना के अंदर पूरे बहुमत की सरकार आमादमी पार्टी बनाएगे